लखनऊ में एसिड फेंकने वाले अभियुक्त को 12 घंटे के अंदर पश्चिम ज़ोन पुलिस ने मुठभेड़ में किया ढेर। थाना चौक क्षेत्र के अंतर्गत भाई बहन के ऊपर एसिड फेंकने वाले को मुठभेड़ में किया ढेर। आरोपी अभिषेक को लखनऊ पुलिस टीम ने मुठभेड़ में किया ढेर। थाना ठाकुरगंज इंस्पेक्टर श्रीकांत राय, चौक इंस्पेक्टर नागेश उपाध्याय और मड़ियाव इंस्पेक्टर शिवानंद मिश्रा की टीम ने किया गिरफ्तार। मौके पर डीसीपी पश्चिम डॉक्टर दुर्गेश कुमार, एडीसीपी पश्चिम विश्वजीत श्रीवास्तव, एसीपी चौक राजकुमार सिंह सभी अधिकारी मौके पर मौजूद रहे।
आज जो मुठभेड़ हुई है ये कौन आरोपी था क्या कुछ उसने घटना की थी और यहाँ पर जो मुठभेड़ हुई है इसमें क्या कोई पुलिस भी घायल हुई है?
आज प्रातः लगभग आठ, सवा आठ के आसपास मेडिकल कॉलेज के पास पीड़िता जो सादतगंज थाना क्षेत्र की रहने वाली हैं, अपने भाई के साथ खड़ी थी। तभी एक युवक ने इन दोनों लोगों के ऊपर एसिड फेंका, जिससे दोनों भाई बहन घायल हुए। उसके संबंध में थाना चौक पर सम्यक धाराओं में अभियोग पंजीकृत किया गया था। घटना के अनावरण के लिए कुल चार टीमें लगी थीं, जिसमें central crime branch Lucknow, DCP west की क्राइम ब्रांच, एसएचओ चौक श्री नागेश उपाध्याय, चौकी प्रभारी चौक, ये सभी चारों टीमें एसीपी चौक श्री राजकुमार सिंह के नेतृत्व में काम कर रही थी। सभी ने सीसीटीवी फुटेज, इलेक्ट्रॉनिक सर्विलांस, अपने मुखबिरों के धरातली सूचना एवं अन्य जो भी पुलिस के मेथड्स हैं उनका उपयोग करके उनको जानकारी हुई कि लखीमपुर निवासी अभिषेक वर्मा द्वारा यह घटना कारित की गई है।
देखते रहिए DB BHARATI SAMACHAR, नजर हर खबर पर।